हाँ अब तुम सेंटर पे लेके आना सेंटर पे आओ तुम अभी यह बाबा का बेंगन का प्लाइंट है और इसमें आज ब्रह्म कुमारी बेहने सबसे पहले देड़ मास का यह बेंगन का पेड़ है छोटा सा और इसमें सबसे पहले जो जा रहा है बाबा के घर में बाबा के बच्चों के हाथ से निकाले जा रहा है बेंगन आप बेंगन भी देख सकते हो देड़ मास का यह पोदा दिदी जी दिखाओ बेंगन इस तरह से बेंगन बहुत अच्छा क्वालिटी का और में बात यह जैविक है इसमें कोई भी रासाइनिक खत आदी नहीं है पिवर जैविक है तो भाई बोल रहे कि अगले बार भरित के लिए भी बेंगन सेंटर के लिए ले जाना शुक्रिया बाबा थैंकियो बाबा इस खिती में भर पूरुत पाद हो सदा बाबा की किरने रहे पावर्फुल आत्मा निरोगी स्वस्त रहे ठैंक्स बाबा जो हम बाबा के बच्चे जैसी योगी खेती करते हैं वैसे बन की वो जैवी खिती है बहुत अच्छे आरोगे के लिए खाने के लिए भी बहुत अच्छे है अ कि अ कि अच्छे हो अच्छे हो थे में लालवांगा डू श्यमती खानागादा नहीं ना यामीडल अच्छे हो अच्छे बहुता है झाल मुझा झाल मुझा झाल मुझा झाल झाल मुझा झाल